नमस्कार बच्चों इटली का एकी करण बोड की प्रच्छा की द्रिश्च से बड़ा ही महत्पूर है तो इटली के एकी करण के बारे में कुछ तत्थ मैं आपको आज बताऊंगा आये समझते हैं इटली की एकता का जनक किसे कहा जाता है तो उत्तर होगा नेपोलियन बोनापार्ड को इटली की एकता का जनक अगर पूछा जाता है तो उत्तर होगा नेपोलियन बोनापार्ड को इटली की एकता का जनक कहा जाता है अर्थाथ एकता एक करना किसको लोगों को जनता को पब्लिक को एक करना संगठित करना और अगर प्रस्ट पूछा जाता है इटली की एकी करना अर्था इटली कई राज्यों में बिभक्त था बटा हुआ था उसको एक करना अगर ये पूछा जाता है तो उसका जनक है जोसेप मैजनी मेसनी या जो सेपे मेसनी मैसनी इडली की एकी करण का जनक जोशेश्प मेजनी को और एकता का जनक एकता और एकी करण एकता लोगों की और एक करण किसका राज्यों राज्यों का एकी करण होगा और एकता किसका लोगों का तो दोनों प्रश्ण बड़ा ही कन्फ्यूस करते हैं इसको आपको रिवीजन करना चाहिए बार-बार समझेना चाहिए इतली की एकी करण की तलवार किसे कहा जाता है एक प्रश्नाता है तलवार इतली की एकी करण की तलवार किसे कहा जाता है तो गैरी वाल्डी को कहा जाता है और इतली के एकी करण का स्रे किसको किसको जाता है तो उत्तर होगा मेजनी, काउंट कावू और गैरी बाल्डी इन तीनों को जाता है एकी करण का श्रेग और इटली के एकी करण में सबसे बाधक राष्ट कौन सा था सबसे बाधा डालने वाला राष्ट कौन था वो था आश्त्रिया तो पांच तक है यह इटली की एकटा का जनक जो लोगों को एक किया नेपोलियन गुनापाट ने इटली की एकी करण का जनक राजियों को एक किया जोसेफ मेजनी ने और इटली के एकिकरण की तलवार की उपाध ही गैरीवाल्डी को और इटली के एकिकरण का स्रे अगर कुछता है तो मेजनी अर्थात जोसेप मेजनी या जूसेप मेजनी मेजनी काउंट काभूर और गैरीवाल्डी को जाता है और इतली के एकी करण में सबसे बाधव बहरा डाणने वाला राष्ट अगर कुछता है तो आस्त्रिया है तो इस तरह से पांच तक्षों को मैंने आपको बताया आप नौकरी गुरू यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलता हूं कुछ नया ले करके धन्यवा अमस्का